यह जानने के लिए सीधे डेटा सेंटर चलते है प्राची के पास प्राची बताईए सबसे बड़ी खबर इस ओपिनियन पोल की गड़वाल से विल्कुल देखे सबसे बड़ी खबर क्योंकि बात अब सीटों की होगी जस पर सभी की निकाहें ठीकी रहती हैं जान लिया दर्चकों ने सवाल ये है कि गड़वाल में किसे कितनी सीट मिलेंगी क्योंकि कुल 30 सीटे हैं गड़वाल में और ये सवाल हमने जनरता से पूछा कि गड़वाल में किसे कितनी सीट मिलेंगी पुल 30 सीटों का किस तरीके से बटवारा हो रहा है इस ओपिनियन पोल में आईए जल्दी से बता देते हैं क्योंकि इसके अनुमान भी सामने आ गए है भारतिया जिनलता पार्टी को बढ़त मिलते हुई 17 से 21 सीटे मिलने का अनुमान है जबकि अगर कॉंग्रस की बात करें तो कुल 8 से 14 सीटे मिलने का अनुमान है 30 सीटों में से आम आदनी पार्टी की बात करें तो शूने से 1 सीट मिलती हुई नसर आ रही है यानि खाता खोलेगी भी या नहीं ये बड़ा सवाल है अगर अन्ने की बात कर लें तो अन्ने के खाते में भी शूने यानि की आपर कोई जगा नजर नहीं आ रही है अभी तक के जो अनुमान हमारे ओपिनियन पोल में सामने आ रहे हैं गड़वाल की 30 सीटों को लेकर अब इसमें बड़ी खबर क्या है ये जानने के लिए हम ब्रेकिंग सेंटर का रुख करेंगे दीपा बताईए किसे कितनी सीटे इसी पर लगातार मंतर भी हुआ हम ने देखा तमाम सियासी धुरंदर वहाँ पर ब्रेकिंगे से 21 सीटे याँ पर मिल सकती है और आप जो तीसरा मोचा वहाँ पर लगातार खड़ा कर रही है मजबूती के साथ आपको भी शुन्य से एक सीट मिलने का अनुमाल है यह बड़ी जानकर और अन्य की खाते में शुन्य कुछ भी नहीं मिल रहा यह बड़ी ख़बर इस वक्ति क को लेकर रहे देखे गड़वाल सबसे बड़ा मंदल हो जाता है और इसी लिए भी यहां की हर एक सीट बहुत एहम है बीजेपी यहां पर मजबूती के साथ खड़ी दिखाई दे रही है कॉंग्रिस भी लगातार कोशिश कर रही है लेकिन सीटें कॉंग्रिस को कितनी मिल रह भारती जनिता पार्टी को मिल सकती है यह आप देख सकते हैं गड़वाल का टेली आपके सामने है कॉंग्रिस को आठ से चौदा आम आदमी पार्टी को शुन्य से एक अन्य को एक भी सीट नहीं मिलने का अनुमान है तो गड़वाल की टेली खुल चुके आपके का आम आदमी पार्टी शुन्य से एक सीट यह आंकडा गड़वाल का निकल कर सामने आ रहा है जो बड़ी तस्वीर दिखा रहा है यानि गड़वाल में यह कहा जाए तो भारतीय जनिता पार्टी को बढ़त मिलती हुई देख रही है इस ओपीनियन पोल के मुतामिक इस श सिदा जो में टेख